को नमस्कार, मैं shyam jaiswal आप लोगों के बीच उपस्थित हूँ। साथियों, dallirajhara नगर पालिका के कई सारे पार्षद मुझसे सवाल कर रहे थे कि अविश्वास प्रस्ताव के बारे में पूरी जानकारी मैं उपलब्ध कराऊं। बहुत सारे पार्षदों को इनकी जानकारी है, लेकिन वो अपने साथी पार्षदों के साथ वो जानकारी को शेयर नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा है ताकि हमारे जितने भी पार्षद हैं उन तक मैं ये जानकारी पहुंचा पाऊँ कि वो उनके अधिकार क्या हैं, क्योंकि बहुत सारे नए पार्षद हैं, उन्हें जानकारी कम है। उनको मैं प्रयास कर रहा हूँ कि उनकी पूरी पूरी जानकारी जो उन्हें चाहिए मैं देने का पूरा कोशिश करूँगा इस वीडियो के माध्यम से। साथियों, नगर पालिका अधिनियम में जो अध्यक्ष को हटाने के लिए जो व्यवस्था की गई है वो मैं एकदम सरल शब्दों में आपको समझा रहा हूँ। बाकी अधिनियम में इसकी धाराएँ हैं वो सब मैं आपको बाद में वो सब बताने लगूंगा तो आपको समझ में थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि वो टेक्निकल भाषा है। वो हम लोग जब आप पहले इसको सरल भाषा में पहले समझ लीजिए कि कैसे हटता है। तो सबसे पहले जो व्यवस्था है कि नगर पालिका अध्यक्ष को हटाएगा कौन, तो कौन हटाएगा? कलेक्टर, जिले का कलेक्टर उसको हटाता है। तो जिले के कलेक्टर के लिए को हटाने के लिए एक सभा बुलाना पड़ेगा। वो सभा के को बुलाने के लिए पार्षदों को लिखित आवेदन कलेक्टर साहब को देना पड़ेगा। तो कितने पार्षद लोग जब लिखित आवेदन देंगे तो ये सभा बुलाई जाएगी एक बट्टा छः। तो इसका सीधा सा मतलब है हमारे dallirajhara में कितने हैं, सत्ताईस पार्षद पार्षद हैं, तो एक बट्टा छः कितना होगा उसका, पाँच पार्षद। अगर पांच पार्षद लिखित में कलेक्टर महोदय को आवेदन देते हैं कि हम हमारे अध्यक्ष के कार्य से संतुष्ट नहीं हैं और आप इन्हें हटाने के लिए सभा बुलाएं, तो वो नगर पालिका अधिनियम की जो भी धाराएं हैं उनके तहत वो एक दस दिन आप पहले आप लोगों को सूचना आएगा, सारे पार्षदों को एक पत्र कलेक्टर साहब के ऑफिस की तरफ से आएगा कि इतने तारीख को नगर पालिका में अविश्वास प्रस्ताव के खिलाफ सभा बुलाया जाएगा करके, वो दस दिन आप लोग को समय मिलेगा। ठीक है, पहला तो ये हो गया। अब ये सभा बुलाने के लिए एक बट्टा छः और हटाने के लिए कितने चाहिए, दो बट्टा तीन, दो तिहाई बहुमत से अगर वोट पड़ेगा तो अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाएगा और अध्यक्ष का निर्वाचन शून्य कर दिया जाएगा। दो बट्टा तीन का अर्थ क्या है, हमारे यहाँ सत्ताईस लोग हैं तो सत्ताईस का दो बटा तीन भाग होता है अट्ठारह पार्षद। अगर अट्ठारह पार्षद अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में मतदान करते हैं तो अध्यक्ष हट जाएगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी। इस वीडियो के माध्यम से मैंने प्रयास किया है कि आप लोगों को समझ में आए और डिटेल में अगर अधिनियम के साथ भी अगर आप चाहते हैं कि एक एक धाराओं के साथ मैं इसके बारे में बताऊं तो आप कमेंट कर दीजिएगा और मैं कोशिश करूंगा कि नगर पालिका अधिनियम में के तहत पूरी धाराओं के साथ आप लोगों को समझाऊं। धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।